नमस्कार, मैं हूं अभिषेक मनरो और आप देख रहे हैं News24 Punjab Haryana. आज हम इस वक्त बैठे हैं प्रेस क्लब में, जहां एक नई बुक की लॉन्चिंग पे है जिसका नाम है पांच के सिक्के तथा अन्य कहानियां। मेरे साथ हैं इसके लेखक शैलजा कौशल जी। मैम, सबसे पहले News24 पे आपका स्वागत है।
Thank you so much.
अ, जो आपने ये, अ, बुक लिखी है पांच के सिक्के, अलग ही एक नया ही टाइटल दिया है, कि इसका क्या अर्थ है, क्या मतलब इसका है बताओ।
देखिए, पांच के सिक्के जो हैं बहुत कम दिखते हैं, मिलते हैं। तो ये, अ, पांच के सिक्के से मेरा अर्थ उन छोटी-छोटी खुशियों से है जो हम अपनी भाग दौड़ वाली ज़िंदगी में कहीं पीछे छोड़ देते हैं, चाहे वो रिश्तों की बात हो, चाहे वो प्रोफेशन की बात हो। तो इन, इस सब सारे सफ़र में जो हमारी खुशियाँ पीछे छूट जाती हैं, वही सिक्के जो हैं, वही खुशियाँ जो है हमारे जी-, जीवन का जो है असली, अ, तत्व है।
ज़िंदगी में, अ, दो पल होते हैं, खट्टे और मीठे। इस पर, अ, क्या इस पर आधारित है ये पांच सिक्के की?
देखिए, अ, इसमें उन अनुभवों को मैंने शामिल किया है जो पत्रकार होते हुए और सरकार में अफसर होते हुए और मैंने एज अ ह्यूमन बीइंग जो आसपास के अनुभवों को देखा, महसूस किया, एक आम आदमी, एक परिवार की जो खुशियाँ और दुखों की जो बात है वो मैंने इन कहानियों में कही है और मैं उम्मीद करती हूँ ये कहानियाँ आपके दिल को छूने वाली कहानियाँ साबित होंगी।
इसमें, अ, लिखा है बारह कहानियाँ कुछ हैं, उसमें एक कोई ऐसी चीज़, अ, थोड़ा दर्शकों को बताइए क्या है, क्योंकि पढ़ने से पहले कुछ थोड़ा सा मज़ा।
अ, देखिए, अ, कहानी जो है पांच के सिक्के पहली कहानी है, उसके बाद मेरी सिकता कहानी है, इश्तिहार, फ़र्ज़, मिसेस लोबो स्पेशल। तो फॉर एग्जांपल जिगर का टुकड़ा एक कहानी है, उसमें दो सिस्टर्स के प्यार की कहानी है, कैसे एक छोटी बहन जो है अपनी बड़ी बहन के लिए सब कुछ करने को तैयार है, यहाँ तक कि अपना लिवर भी वो डोनेट कर देती है अपनी सिस्टर की लाइफ के लिए। इसी तरह मिसेस लोबो स्पेशल है, वो एक ऐसी दादी की कहानी है जो शेफ़ है, कुक है, और वो कैसे अपनी इस, अ, अ, लेगेसी को आगे पास ऑन करती हैं, अपनी पोती को देती हैं। इसी तरह फ़र्ज़ कहानी एक पत्रकार की कहानी है, कैसे एक जांबाज पत्रकार जो है वो अपनी प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ में बैलेंस बिठाता है। तो इस तरह से जीवन के विभिन्न विभिन्न पहलुओं को छूने वाली ये कहानियाँ हैं।
चल जी, आप भी पत्रकार रहे हो, किस तरह का सफ़र लगता है एक पत्रकार से एक लेखक की तरफ आना? ये ज़िंदगी में एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है, कैसा लगा?
अ, देखिए, अ, जो एक जर्नलिस्ट होता है, अगर वो अपने भीतर के एक लेखक को, साहित्य को जीवित रखे, तो शायद उसकी हर न्यूज़ में से एक स्टोरी भी निकलती है, एक कहानी बनती है। एक तो, अ, जो न्यूज़ हम कवर करते हैं वो फैक्चुअल रिपोर्टिंग होती है, लेकिन उस कवरेज के पीछे कुछ लोगों की ज़िंदगियां उस इवेंट से जुड़ी रहती हैं।
तो इस तरह के इवेंट्स को मैं डायरी में नोट करती गई और उसका फल ये हुआ कि इतने सालों में मेरे पास कहानियों, ढेरों कहानियाँ इकट्ठा हो गई। ये उन्हीं में से कुछ चुनिंदा कहानियाँ हैं।
आज का दौर देखा जाए तो सोशल टेक्निक सोशल मीडिया का ज़माना है। जो बच्चे हैं वो ज़्यादातर सोशल मीडिया पे देखते हैं कि हाँ कुछ भी पढ़ना तो सोशल तो एक अ, लोगों का जो रुझान है अ, पढ़ने पर वो लगातार कम हो रहा है। लेकिन ये इसमें कहानियाँ हैं, कहानियाँ रोमांचक होती हैं, उसमें बच्चे पढ़ना भी चाहते हैं। उस पर क्या आप देखते हैं कि जो सोशल मीडिया का ट्रेंड है और अब ये बुक पढ़ने वाले लोग छोड़ रहे हैं, उस पर आपका क्या होगा?
देखिए मैं ये मानती हूँ कि ये पेरेंट्स का फ़र्ज़ है और टीचर्स का फ़र्ज़ है कि बच्चों को थोड़ा बुक रीडिंग की तरफ भी उनका ध्यान जाए। और इसके लिए हम ये कर सकते हैं कि जैसे छुट्टियां हैं बच्चों की, हॉलीडेज़ हैं, तो उसमें वर्कशॉप में उन बच्चों को भेजा जाए, लिखने की, क्रिएटिव राइटिंग की तरफ उनका ध्यान जाए और पेरेंट्स अपने बच्चों को बहादुरी की कोई अच्छी, कोई पुरानी नई कोई कहानियाँ ज़रूर जो है सुनाएं। स्टोरी टेलिंग जो है वो बच्चों के जीवन में बहुत महत्व रखती है।
कितने अ, कितने समय से आप ये अ, पुस्तक को लिख रहे थे? कितना समय, फिर कितने समय के बाद ये अभी पब्लिश हुई इसका?
देखिए, दो साल मुझे ये पुस्तक कंप्लीट करने में लगे हैं और उससे पहले मन में विचार तो बहुत समय से थे और बहुत सालों से मैं ये कहानियाँ जो हैं पाठकों के सामने लाने की सोच रही थी। तो बड़ी मेहनत और मैंने मन से इन कहानियों को शब्दों के रूप में पिरोया है।
इस आखिर में हम क्या मैसेज देना चाहोगे जो आज की नई पीढ़ी है?
मैं यही कहना चाहूँगी कि बुक्स जो हैं उनको अपने जीवन का भाग बनाइए और हर रोज़ दिन में एक पेज पढ़ें और लिखें भी। एक पेज लिखें, डायरी लिखें। ज़रूरी नहीं है डायरी को डायरी में ही लिखना है। अब तो लैपटॉप्स हैं सबके पास, आईपैड्स हैं, तो उस पर भी एक पेज जो है रोज़ का लिखा जा सकता है। तो पढ़ना और लिखना जो है एक थेरेपी भी है और व्यक्तित्व का विकास भी करती है। तो इसे अपने जीवन का एक अटूट अंग बनाएं।
तो मेरे साथ हैं शैलजा कौशल जी, जिन्होंने पांच के सिक्के, एक महत्वपूर्ण इसमें बात है कि बारह इसमें कहानियाँ भी लिखी गई हैं, जिसमें लोगों को पढ़ने के लिए जागरूक भी किया जा रहा है। मैं अभिषेक मेनन, News24 चंडीगढ़।